हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं बालमुकुंद मौर्य और आप देख रहे हैं gyanxp। तो आज के इस ऑनलाइन टेस्ट में हम डिस्कस करेंगे triple C new syllabus chapter number seven पे आधारित कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इस चैप्टर में तीन अलग अलग तरह के टॉपिक्स दिए गए हैं, जैसे कि email, Social Networking और e governance. तो आज के इस ऑनलाइन टेस्ट में हम डिस्कस करेंगे email से रिलेटेड क्वेश्चंस। मींस आज के सभी क्वेश्चंस email से रिलेटेड होंगे। तो I hope आप सब रेडी होंगे। तो आइए देखते हैं आज का सबसे पहला क्वेश्चन। और आप हमारे साथ इस ऑनलाइन टेस्ट में डेली शाम को आठ बजे जुड़ सकते हैं, जिसमें हम इस सीरीज के अंदर triple C new syllabus chapter wise questions discuss कर रहे हैं। तो आज का सबसे पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन email सर्विस प्रोवाइडर नहीं है? जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। याहू, स्काइप, माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक या फिर जीमेल। निम्नलिखित में से कौन email सर्विस प्रोवाइडर नहीं है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, स्काइप। स्काइप एक इंस्टेंट मैसेंजर है, ना कि email सर्विस प्रोवाइडर, जबकि याहू, माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक और जीमेल ये सभी email सर्विस प्रोवाइडर्स हैं। तो अगला क्वेश्चन है, email के भाग क्या हैं? और यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है टू सब्जेक्ट email आईडी या फिर टू सब्जेक्ट सीसी क्लोजिंग या फिर टू सब्जेक्ट बॉडी और अटैचमेंट या फिर उपरोक्त सभी। और इसी तरह से एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि email आईडी में कितने भाग होते हैं? तो email आईडी में दो भाग होते हैं। पहला भाग होता है यूजर नेम और दूसरा भाग होता है डोमेन नेम। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option C, to subject body और अटैचमेंट, ये सभी email के भाग होते हैं। और अगला क्वेश्चन है, email में फॉरवर्ड का क्या मतलब है? तो जब आपके पास कोई मेल आता है और उस email को आप किसी दूसरे रेसिपेंट के पास भेजना चाहते हैं तो उसका मतलब होता है फॉरवर्ड। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन एक, नए प्राप्तकर्ता को email प्रतिलिपि भेजना, मींस email की कॉपी एक नए यूजर या नए रिसिपेंट को भेजना कहलाता है फॉरवर्ड। और अगला क्वेश्चन है, आपके द्वारा भेजा गया email आमतौर पर किस स्थान पर संग्रहित मींस स्टोर किया जाता है? जब आप किसी को email सेंड करते हैं तो वो आमतौर पर कहां पर स्टोर होता है? आपके आउटबॉक्स फोल्डर में या फिर आपके इनबॉक्स फोल्डर में या फिर आपके भेजे गए आइटम फोल्डर में या फिर आपके स्पैम फोल्डर में। तो जब आप किसी को email सेंड करते हैं और आपके द्वारा भेजे गया email डिलीवर्ड हो जाता है जिसको आपने भेजा था, तो वो सेंट आइटम के अंदर आ जाता है, मींस आपके भेजे गए आइटम फोल्डर में वो email स्टोर हो जाता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। और अगला क्वेश्चन है, भेजा गया email आउटबॉक्स में कब तक रहता है? हमेशा जब तक email रीड नहीं किया जाता या फिर जब तक email प्राप्त नहीं होता या फिर इनमें से कोई नहीं।
तो email में आउटबॉक्स एक ऐसा फोल्डर होता है, अगर आप किसी को मेल सेंड करते हैं वो मेल जब तक डिलीवर्ड नहीं होता है तब तक वो आउटबॉक्स के अंदर रहता है। जैसे ही वो email उसे डिलीवर्ड हो जाता है, मीन्स उसे रिसीव हो जाता है, वो आउटबॉक्स से सीधे मूव होके आ जाता है सेंट आइटम के अंदर या सेंट बॉक्स के अंदर। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जब तक email प्राप्त नहीं होता है तब तक वो आउट बॉक्स के अंदर रहता है। जैसे ही email प्राप्त हो जाता है जिसको आपने भेजा है, वो ऑटोमेटिकली आउट बॉक्स से sent item mean sent box के अंदर मूव हो जाता है। और अगला क्वेश्चन है, क्या होता है जब आप एक email संदेश के लिए रिप्लाई ऑल करते हैं? तो अक्सर आपने देखा होगा जब आपके पास कोई मेल आता है और मान लीजिए उस email को कई अलग-अलग लोगों को भेजा गया होता है और वही सेम मेल आपके पास भी आता है, तो वहां पे दो ऑप्शंस आपको दिखाई पड़ते हैं, एक होता है रिप्लाई और दूसरा ऑप्शन होता है रिप्लाई टू ऑल। तो रिप्लाई का मतलब है जिसके द्वारा वो email आपको डायरेक्ट भेजा गया है उसको अगर आप सिर्फ उसी को रिप्लाई करना चाहते हैं तो आप रिप्लाई पे क्लिक करेंगे और उसमें जितने भी email आईडी जुड़े हुए हैं, जैसे कि कुछ आईडी सीसी में हो सकते हैं, कुछ टू में हो सकते हैं, अगर आप सभी को अपना रिप्लाई भेजना चाहते हैं तो आपको रिप्लाई ऑल पे सेलेक्ट करना होगा या फिर रिप्लाई ऑल पे क्लिक करना होगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, आपकी प्रतिक्रिया मूल email पर सभी को भेजी जाती है अगर आप रिप्लाई ऑल पे क्लिक करते हैं। और अगला क्वेश्चन है, अवांछित अनचाही थोक email क्या है? अनवांटेड अनसोलिसिटेड ईमेल्स को क्या कहते हैं? यहां से एक और क्वेश्चन पूछा जाता है, जैसे कि यूसीई क्या है या यूसीई का मतलब क्या है। तो यूसीई का फुल फॉर्म होता है अनसोलिसिटेड कॉमर्शियल email, जिसको हम स्पैम email के नाम से भी जानते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, जो अनवांटेड या फिर अनसोलिसिटेड ईमेल्स होती हैं उनको हम स्पैम मेल के नाम से जानते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी। तो अगला क्वेश्चन है, फिशिंग शब्द को संदर्भित करता है, किसको संदर्भित करता है? फिशिंग एक तरह की हैकिंग टेक्निक होती है जिसमें लोगों की पर्सनल इंफॉर्मेशन को हैक किया जाता है, चुराया जाता है। फिशिंग का मतलब होता है जैसे कि आप किसी तालाब में मछली पकड़ने के लिए जाते हैं तो आप क्या करते हैं, वहां पे बैठते हैं, इंतजार करते हैं और कोई ना कोई मछली आपके जाल में फंसती है। तो इसी तरह से फिशिंग एक वर्ड है जिसको हम हैकिंग में इस्तेमाल करते हैं। इसका मतलब होता है कि इंटरनेट पे email के माध्यम से या किसी मैसेज के माध्यम से आप तक कोई लिंक भेजा जाता है या आपसे कोई ऐसी जानकारी मांगी जाती है जो आपकी पर्सनल इंफॉर्मेशन से जुड़ी होती है। अगर आप उसके बहकावे में आते हैं, कोई ऐसा ऑफर दिया जाता है कि आपको इतने डॉलर दिए जा रहे हैं या फिर इतने हज़ार रुपए दिए जा रहे हैं और उसको आप समझते हैं कि ये एक जेन्युइन मेल है और उस केस में आप उसे अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन या फिर उस email में मांगी गई जो जानकारी होती है उसे आप पास ऑन कर देते हैं, या फिर आप अपना क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड का आईडी, पिन, सीवीवी जैसी सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन को अगर आप पास कर देते हैं, उसे फॉरवर्ड कर देते हैं, तो ये होता है एक तरह का फिशिंग, जिसमें एक जाल बिछाया जाता है, उसमें से कई सारे लोगों को सेम टू सेम मेल या मैसेज भेजा जाता है और कुछ लोग उसको जेन्युइन समझ के उसका आंसर करते हैं, अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन को उसे रिप्लाई कर देते हैं और उनकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन वहाँ पे चुरा ली जाती है, जिसका वो लोग गलत इस्तेमाल करते हैं या मिसयूज करते हैं, जिसको बोलते हैं फिशिंग। और अगर हम इस क्वेश्चन के राइट आंसर की बात करें तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, एक email जो व्यक्तिगत जानकारी चुराने की कोशिश करता है, जिसको बोलते हैं फिशिंग। और अगला क्वेश्चन है, एसएमटीपी प्रोटोकॉल किस पोर्ट नंबर का उपयोग करता है? तो email में तीन अलग-अलग तरह के प्रोटोकॉल्स का इस्तेमाल किया जाता है। एक होता है एसएमटीपी, पीओपी और आईएमएपी। तो यहाँ पे इन तीनों के प्रोटोकॉल नंबर्स पूछे जा सकते हैं। एसएमटीपी प्रोटोकॉल का इस्तेमाल किया जाता है email को सेंड करने के लिए, और email को रिसीव करने के लिए दो प्रोटोकॉल इस्तेमाल होते हैं, एक होता है पीओपी और दूसरा होता है आईएमएपी। आईएमएपी हमेशा वेब मेल, जैसे कि आप जीमेल को या फिर याहू मेल को ब्राउजर के माध्यम से एक्सेस करते हैं, तो वहां पे email को एक्सेस करने के लिए जो प्रोटोकॉल इस्तेमाल होता है वो होता है आईएमएपी, जिसको बोलते हैं इंटरनेट मैसेज एक्सेस प्रोटोकॉल। और अगर आप email क्लाइंट का इस्तेमाल करते हैं जैसे कि आउटलुक एक्सप्रेस, उस टाइम पे मेल को रिसीव करने के लिए जो प्रोटोकॉल इस्तेमाल होता है वो है पीओपी थ्री। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन में पूछा गया है एसएमटीपी प्रोटोकॉल किस पोर्ट नंबर का उपयोग करता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 25। पोर्ट नंबर 25 का इस्तेमाल होता है एसएमटीपी प्रोटोकॉल के द्वारा। और अगर हम पीओपी थ्री प्रोटोकॉल की बात करें तो इसमें 110 मीन्स 110 पोर्ट नंबर का इस्तेमाल होता है, जबकि आईएमएपी की बात करें तो ये 143 पोर्ट नंबर का इस्तेमाल करता है। तो आप इन तीनों के पोर्ट नंबर जरूर याद कर लीजिए। एसएमटीपी पोर्ट नंबर 25 पे काम करता है, जबकि पीओपी थ्री पोर्ट नंबर 110 पे काम करता है, जबकि आईएमएपी पोर्ट नंबर 143 का इस्तेमाल करता है। तो अब हम देखेंगे अगला क्वेश्चन, email द्वारा अटैचमेंट भेजने की अधिकतम सीमा क्या है? अब यहाँ पे कई बार लिखा होता है जी मेल के द्वारा email अटैचमेंट भेजने की अधिकतम सीमा क्या है, या फिर याहू मेल के द्वारा email के माध्यम से अटैचमेंट भेजने की अधिकतम सीमा क्या है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी 25 एमबी, अधिकतम आप अटैचमेंट भेज सकते हैं। और अगला क्वेश्चन है, email पते में उपयोगकर्ता और डोमेन को अलग करने के लिए आप क्या उपयोग करते हैं? तो आप सभी को पता होगा email में दो पार्ट्स होते हैं, एक होता है यूजर नेम और दूसरा होता है डोमेन नेम। यूजर नेम और डोमेन नेम को अलग करने के लिए एक सिंबल इस्तेमाल होता है जिसको बोलते हैं एट द रेट सिंबल। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी एट।
तो अगला क्वेश्चन है, email भेजते समय नेटवर्क त्रुटि होने पर email संदेश कहाँ स्टोर होता है? इनबॉक्स, आउटबॉक्स, ड्राफ्ट या फिर स्टोर नहीं होता। तो अभी अभी कुछ टाइम पहले मैंने एक्सप्लेन किया था, तो जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। और आप सभी लोग हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाके triple C new syllabus complete course नाम की एक प्लेलिस्ट है, यहाँ से आप सिलेबस कंप्लीट करते रहिए, साथ में प्रैक्टिस करते रहिए। और प्रैक्टिस करने के लिए आप हमारी वेबसाइट gyanxp dot com पे विजिट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको triple C new syllabus, model paper, mock test, video lectures, study material सारी चीज़ें इस वेबसाइट पे अवेलेबल हैं, तो आप यहाँ से कंप्लीट ट्रिपल सी की तैयारी कर सकते हैं। ओके, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी आउट बॉक्स। जब तक वो email रिसीवर तक या जिसको आप भेज रहे हैं उस तक नहीं पहुंचता है तब तक वो कहां पे रहेगा? आउट बॉक्स के अंदर। मींस अगर नेटवर्क में त्रुटि आती है, कोई एरर आती है, कनेक्टिविटी नहीं होती, तो वो email आउट बॉक्स के अंदर स्टोर रहेगा। जैसे ही नेटवर्क कनेक्ट होगा और वो रेसिपेंट तक email पहुंचेगा, उसे आउट बॉक्स से सेंट आइटम के अंदर मूव कर दिया जाता है। और अगला क्वेश्चन है, email आईडी में उपयोगकर्ता नाम बदल सकते हैं, ट्रू या फॉल्स? जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। क्या email आईडी का यूजर नेम बदला जा सकता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यूजर नेम बदला नहीं जा सकता है। और अगला क्वेश्चन है, यह email पते का हिस्सा नहीं है, अंडरस्कोर, एट, डॉट या फिर खाली स्थान या खाली जगह जिसको हम बोलते हैं स्पेस। तो email एड्रेस में इनमें से क्या अलाउड नहीं है? email एड्रेस में आप अंडरस्कोर इस्तेमाल कर सकते हैं, मींस दो स्ट्रिंग को सेपरेट करने के लिए आप अंडरस्कोर यूज कर सकते हैं। एट का इस्तेमाल किया जाता है यूजर नेम और डोमेन नेम को अलग करने के लिए। डॉट का इस्तेमाल भी आप किसी भी email आईडी में यूजर नेम में कर सकते हैं, या फिर जब हम डोमेन नेम लिखते हैं तो वहाँ पे dot com, dot in, dot G O V इस तरह का डोमेन नेम जो होता है उसमें भी डॉट का इस्तेमाल किया जाता है। इट मीन्स यहाँ पे अंडरस्कोर, एट और डॉट ये तीनों email के हिस्से होते हैं। जबकि अगर हम खाली स्थान की बात करें या खाली जगह की बात करें, स्पेस की बात करें, तो ये email आईडी में अलाउड नहीं होता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, खाली जगह। और अगला क्वेश्चन है, एक संदेश या मेल बनाने के लिए हम किस विकल्प पर क्लिक करते हैं? सेंड, कंपोज, ड्राफ्ट या फिर क्रिएट। अब यहाँ से एक और क्वेश्चन पूछा जा सकता है, जैसे कि जब आप कोई email कंपोज करते हैं और आप उसे किसी को नहीं भेजते हैं, कंपोज करने के बाद आप उसे छोड़ देते हैं, तो वो email कहाँ पे स्टोर होगा? तो वो email स्टोर होता है ड्राफ्ट के अंदर। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, कंपोज। एक संदेश या मेल बनाने के लिए हमेशा कंपोज ऑप्शन का इस्तेमाल किया जाता है।
और अगला क्वेश्चन है, सीसी से एक से अधिक email नहीं भेज सकते। सीसी का फुल फॉर्म होता है carbon copy. Previous online test में हमने सीसी बीसीसी क्या होता है, किस तरह से काम करता है, काफ़ी डिटेल में एक्सप्लेन किया था। तो जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। सीसी से एक से अधिक email नहीं भेज सकते। तो देखिए यहाँ पे रेसिपेंट एड्रेस टाइप करने के लिए, रेसिपेंट email आईडी टाइप करने के लिए तीन अलग अलग तरह के ऑप्शन होते हैं। सबसे पहला ऑप्शन होता है टू, फिर उसके बाद होता है सीसी, फिर उसके बाद होता है बीसीसी। तो एक क्वेश्चन मैं आप सभी को दे रहा हूँ, आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मान लीजिए हम कुछ लोगों को email सेंड करना चाहते हैं और हम सिर्फ सीसी और बीसीसी में उनके email को टाइप करते हैं और टू वाला जो फील्ड होता है उसमें कोई भी email आईडी टाइप नहीं किया जाता है, तो क्या हम उस email को भेज सकते हैं? कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। इसको आप प्रैक्टिकली खुद से करके देखिएगा अगर आपको इस क्वेश्चन का राइट आंसर नहीं पता है, और इसको हम अगले ऑनलाइन टेस्ट में बताएंगे इसका क्या मतलब होता है, क्यों नहीं जाता है या क्यों जाता है। ओके, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी फॉल्स। आप सीसी में मल्टीपल email आईडीज टाइप कर सकते हैं। अब यहाँ से एक और क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि एक बार में अधिकतम आप कितने लोगों को email भेज सकते हैं। तो एक बार में आप मैक्सिमम 500 लोगों को एक साथ email सेंड कर सकते हैं। और अगला क्वेश्चन है, जीमेल का संस्थापक कौन है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए पॉल बुशैत, जो कि जीमेल के संस्थापक हैं। और अगला क्वेश्चन है, भेजे गए email को कौन संपादित कर सकता है, मींस एडिट कर सकता है। अगर आप किसी को email सेंड करते हैं तो क्या उस email को आप एडिट कर सकते हैं, या फिर आप जिसको वो email सेंड किया गया है क्या वो उस email को एडिट कर सकता है? मीन्स सेंडर, रिसीवर, ए और बी दोनों, या फिर कोई नहीं। तो सेंड किया गया email किसी के द्वारा एडिट या संपादित नहीं किया जा सकता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी कोई नहीं। एक बार अगर आप किसी को email सेंड कर देते हैं तो उसे एडिट नहीं किया जा सकता है। तो अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी फाइल प्रकार email के माध्यम से नहीं भेज सकते? पीडीएफ, टीएक्सटी, ईएक्सई या फिर ओडीटी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option C EXE. Executable file को email के माध्यम से नहीं भेजा जा सकता है, लेकिन एक तरीका होता है जिससे आप email के माध्यम से ईएक्सई फाइल को भी भेज सकते हैं। आपको क्या करना होगा, इसे जिप फोल्डर के अंदर डालना होगा, जिप करना होगा, उसके बाद आप ईएक्सई फाइल को भी भेज सकते हैं। लेकिन आप डायरेक्ट अगर ईएक्सई फाइल को अटैच करते हैं email में तो आप उसे सेंड नहीं कर सकते हैं। ऐसा इसलिए होता है सिक्योरिटी रीजन से, क्योंकि कुछ वायरस होते हैं जो ईएक्सई फॉर्मेट में होते हैं, तो अगर आप इस तरह की कोई फाइल अटैच करते हैं तो email सिस्टम उसे अलाउ नहीं करता है।
और अगला क्वेश्चन है, पहला email कब भेजा गया था? तो सबसे पहला email रे टॉमलिंसन के द्वारा भेजा गया था 1971 में। काफ़ी पॉपुलर क्वेश्चन है, कई बार ईयर पूछा जाता है, कई बार इनके डेवलपर के नाम पूछे जाते हैं, या फिर पूछा जाता है पहला email किसके द्वारा भेजा गया था। तो इस क्वेश्चन को घुमा फिरा के कई अलग अलग तरह से पूछा जाता है। तो यहाँ पे पूछा गया है पहला email कब भेजा गया था, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 1971, रे टॉमलिंसन के द्वारा सबसे पहला email भेजा गया था। और अगला क्वेश्चन है, दो दोस्तों का एक समान email पता हो सकता है। तो email आईडी एक यूनिक आईडी होती है, मीन्स सभी की email आईडी एक यूनिक आईडी होती है, अलग-अलग होती है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फॉल्स, समान नहीं हो सकता है। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। ओके, तो अब हम देखेंगे अगला क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन है, अधूरे email कहाँ सहेजे मीन्स सेव किए जाते हैं? इनबॉक्स, आउटबॉक्स, ड्राफ्ट या फिर सेंट बॉक्स। तो अभी अभी कुछ टाइम पहले मैंने इसको एक्सप्लेन किया था, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। मान लीजिए आप कोई email कंपोज कर रहे थे और बीच में आप उसे छोड़ देते हैं, तो वो email कहां पर स्टोर होगा? बिल्कुल सही, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी ड्राफ्ट। और अगला क्वेश्चन है, जीमेल हस्ताक्षर में वर्ड मींस कैरेक्टर सीमा क्या है? कल के ऑनलाइन टेस्ट में मैंने बताया था सिग्नेचर क्या होता है, और इस क्वेश्चन में पूछा गया है email सिग्नेचर, जो कि जीमेल से रिलेटेड पूछा गया है। जीमेल में सिग्नेचर में मैक्सिमम कितने कैरेक्टर लिखे जा सकते हैं या फिर कैरेक्टर लिमिट क्या है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी टेन थाउजेंड। आप सिग्नेचर सेक्शन में या सिग्नेचर फील्ड में अधिकतम टेन थाउजेंड कैरेक्टर का आप अपना सिग्नेचर क्रिएट कर सकते हैं, जिसमें आप कोई अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन डाल सकते हैं, अपने ऑफिस का एड्रेस, आप अपने वेबसाइट का एड्रेस, अपना email आईडी, कॉन्टैक्ट नंबर, जो भी इंफॉर्मेशन है, आप अपना लोगो भी वहां पे लगा सकते हैं। अगर आप कोई कंपनी में काम करते हैं, आप अपनी कंपनी का लोगो भी सिग्नेचर के अंदर लगा सकते हैं। और अगला क्वेश्चन है, email में एमडीए का अर्थ क्या है? ये क्वेश्चन काफी पॉपुलर है, कई बार ट्रिपल सी एग्जाम में पूछा गया है। मेल डाउनलोड एजेंट या फिर मेल डिलीवरी एजेंट या फिर मैसेज डाउनलोड एजेंट या फिर मेल डिस्ट्रीब्यूशन एजेंट। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option B, mail delivery agent MDA का पूर्ण रूप होता है, जो कि क्लाइंट और email सर्वर के बीच में काम करता है। तो आज का लास्ट क्वेश्चन है, आईएमएपी पोर्ट नंबर 143 का उपयोग करता है, लेकिन एसएसएल टीएलएस इनक्रिप्टेड आईएमएपी किस पोर्ट का उपयोग करता है? ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आज के टेस्ट का लास्ट क्वेश्चन है। देखते हैं आप में से कितने लोग इस क्वेश्चन का राइट आंसर दे पाएंगे।
अब यहाँ से कई सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं, जैसे कि आईएमएपी के बारे में पूछा गया, इसी तरह से पीओपी के बारे में पूछा जा सकता है और यहाँ से एसएसएल और टीएलएस के फुल फॉर्म भी पूछे जा सकते हैं। तो एसएसएल का फुल फॉर्म होता है सिक्योर सॉकेट लेयर और टीएलएस का फुल फॉर्म होता है ट्रांसपोर्ट लेयर सिक्योरिटी। ओके, तो इनक्रिप्टेड आईएमएपी पोर्ट नंबर 993 का उपयोग करता है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 993। और अगर यहाँ पे आईएमएपी के जगह पीओपी लिखा होता तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाता 995, मींस पीओपी पोर्ट नंबर 110 का इस्तेमाल करता है, जबकि एसएसएल और टीएलएस इनक्रिप्टेड पीओपी किस पोर्ट नंबर का इस्तेमाल करेगा 995। ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप चाहें तो इसका स्नैपशॉट ले लीजिए। तो ये आज के टेस्ट का लास्ट क्वेश्चन था, उम्मीद करते हैं इससे काफ़ी कुछ नया सीखने को मिला होगा। तो प्लीज़ हमारे इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। और अगर आपने अभी तक सिलेबस नहीं कंप्लीट किया है तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाके triple C new syllabus complete course नाम की एक प्लेलिस्ट है जिसमें टोटल 57 वीडियोस हैं। यहाँ से आपको पूरा ट्रिपल सी का कंप्लीट सिलेबस मिल जाएगा, लिब्रे ऑफिस से रिलेटेड सारे वीडियोस आपको मिल जाएंगे, means chapter wise topic wise सभी टॉपिक्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। तो आपको सबसे पहले यहाँ से सिलेबस कंप्लीट करना और साथ में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ आप प्रैक्टिस करते रहिए। और प्रैक्टिस करने के लिए आप हमारी वेबसाइट gyanxp डॉट कॉम पे विजिट कर सकते हैं। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करके सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन ऑन करें ताकि जब भी हमारा कोई लाइव क्लास या लाइव टेस्ट स्टार्ट होता है उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। ओ लेवल न्यू सिलेबस की वीडियोस अपलोड हो रहे हैं, तो अगर आप ओ लेवल की तैयारी करना चाहते हैं तो आप हमारे साथ बने रहिएगा। ओके, तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले ऑनलाइन टेस्ट में, तब तक के लिए bye bye, thank you, thank you for watching.